डेवरिया में ससुन्लाल यूं न दमात की पिठाएगी उसके बास गर्म पाने से जलाया। तीनों ने मिलकर उसे छट से नीचे फेक दिया है इसकी बज़े से पती को गंबीर चोटाई है उसका पैर जक्मी हो चुका है और रिलाज के लिए देवरिया मैडिकल कॉलेज में चल रहा है आपको बता दे कि बलीया जनपत के शिखंदर बूर्थाना शित्र के लीलकर गाउं के रहने वाले आसिस राय की शादी देवरिया जनपत के बन कठाना शित्र के रहने वाली अम्रता राय के साथ हुई थी सनिवार की साम आसिस अपने ससुराल पहुँचे जोहां वो खाना खानी के बाद अपनी पत्नी के साथ अपने कमरे सोने चुलेगा अच्वानक सुबह तीन बजे आसिस की पत्नी उठी और वो किचन में गई जहां पहले से ही पत्नी की बहन ने गर्म पानी करके रखा हुआ था पत्नी ने वो गर्म पानी लाई और अपने पत्नी के उपर फेक दिया इसके बाद पत्नी साले और साली और ससुन ने मिलकर आसिस की जमकर पिटाई की जब वो अपने जान बचाने के लिए शर्ट पर भागा तो वहाँ पहुँचकर इन तीनों ने उसे पीठा और उसे च्छट से नीचे फेक दिया पत्नी के सोब मचानी के बाद अगल वगल की लोग वहाँ पहुचे और उसे अस्पताल पहुचाया वह आरूपी है कि पत्नी आसिस का किसी अन्यमहला से संबंध है इसी बात को लेकर पत्नी और उसके सच्छणाल बालों ने पत्नी के जमकर पिटाई की है इस संबंध में मुकत्मा दर्श कर पोलिस ने अपनी अम्रता पत्नी को गरफतार कर लिया और सेस की तरास चारी है आप देख रहे हैं News 11 इंडिया टीवी लाइप से प्रदान संपारक देने सिंग कुश्वाहा की खास रेपॉर्ट आपको लगेगा वो देंगे और क्या को सकते हैं क्या नामे और आपकी इस गाउं के राने वाले हैं यह जिला बलिया थारस रहो है अपकी साथ यहां होई है अपनी सुस्राल अपनी पत्नी के साथ आया था जहां पर उसकी पत्नी दुवारा उसके उपर गरम पानी डाल दिये जाने तथा मारपीट किये जाने की सोचना पर थाना पन्कटा में अभियोग पंजिक्रत हुआ पंजिक्रत होने के उपरा प्रिडित की पत्नी को भी अफ्तार कर लिया गया है निया मनुसा अगरिव दिक्कारवे की जाने है